हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 10.1 का क्वेश्चन नंबर 2 है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आपसे बस एक ही विनती है, एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ध्यान से देखिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे write true or false, give reason for your answers. देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं इसमें ट्रू फॉल्स बताना है आपको, उसके बाद उसका रीजन भी देना है कि वो ट्रू क्यों है या फॉल्स क्यों है। तो पहला क्वेश्चन हमें दिया गया है यहाँ पर, line segment joining the centre to any point on the circle is a radius of the circle. तो यहाँ पर देखो, मान लीजिए कि ये हमारा सर्किल है, ठीक है, और ये सर्किल का सेंटर है। अब मैं इसको मिला रहा हूं तो इसे क्या कहेंगे, इसे बोलेंगे रेडियस, ठीक है, इसे क्या बोलेंगे, रेडियस, ओ ए है ना, ओ ए। तो ऑब्वियसली यहाँ पर देखो जो सेंटर का पॉइंट है और कोई भी सर्किल पे पॉइंट है उसको ज्वाइन करने पर रेडियस ही बनता है। It is true, our answer is true. तो इसका आंसर हम राइट करेंगे, answer to first true. Okay, reason क्या होगा, तो रीजन होगा the line segment joining the center to any point on the circle is called radius of the circle, radius of the circle. Okay, so this will be our first answer. It is true because the line joining center and any point on the circle is called radius. So we proceed towards the next question. So हमारा अगला क्वेश्चन है second, a circle has only finite number of equal chords. तो देखो कॉर्ड्स क्या होता है, कोई भी दो पॉइंट लेके सर्किल के सरकमफ्रेंस से उसे आप ड्रॉ कर दीजिए तो जो line segment होगी इन दो पॉइंट को ज्वाइन करेगी उसे कॉर्ड कहा जाता है। तो आप एक सर्किल में जितने मन करे उतने इक्वल कॉर्ड या अनइक्वल कॉर्ड आप ड्रा कर लीजिए। तो यहाँ पर इनफाइनाइट कॉर्ड आप ड्रा कर सकते हैं किसी भी सर्किल में। कितने इनफाइनाइट नंबर ऑफ कॉर्ड आप किसी भी सर्किल में ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये आंसर सीधे सीधे फॉल्स हो जाएगा और इसका आंसर हम राइट करेंगे आंसर नंबर सेकंड फॉल्स। इसका रीजन देंगे, we can draw infinitely many chord in a circle.
Okay, रीजन क्या होगा? Uh, we can draw infinitely many chord in a circle. So our next question is, if a circle is divided into three equal arcs, each is a major arc? No, it is false. Now I tell you what is arc. The curved line on a circumference between two points is called arc. For example, I take two points here which look like equal to each other. So this arc and, uh, this arc and this arc look equal to each other. Okay, so when arc is divided into three equal arcs, okay, there is no major and minor arc, so all are equal. So our answer will be third false. Answer क्या होगा? False होगा। क्यों होगा? Reason, each arc is equal, each arc is equal among them. Okay, उनमें से सभी आर्क जो होंगे वो इक्वल होंगे। तो इतना आप राइट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। So our next question is four, a chord of a circle which is twice as long as its radius is a diameter of the circle. तो सबसे पहले मैं आपको एक फिगर बनाऊंगा। ये हमारा सर्किल है, मान लीजिए हमारा सेंटर है और ये हमारा रेडियस है किसी भी, अ, पॉइंट से। तो अगर मैं ऐसा एक लाइन अगर मैं इधर ड्रा करूंगा तो आपको दो रेडियस दिखाई देगा और यही दोनों रेडियस मिल करके क्या बनेंगे, एक diameter बनेंगे, d is equal to two R. So it is true. Our answer for true. Okay, our answer will be true. Reason, a diameter is a longest chord of a circle which is double of its radius, double of its radius. Okay, so a diameter is a longest chord of a circle which is double of its radius. तो ये ट्रू होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Next question is 5, sector is the region between the chord and its corresponding arc. देखिए इसका मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। दो चीजें होती हैं, एक सेक्टर होता है, एक सेगमेंट होता है। मान लीजिए हमारा सर्किल है और ये दूसरा सर्किल है, ये हमारा सेंटर है, ये हमारा कॉर्ड है और ये हमारा उसके करस्पॉन्डिंग की आर्क है। अब इसके बीच का जो रीजन होगा इसको सेगमेंट कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? इसको सेगमेंट कहा जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि ये हमारा, अ, सेंटर है, यहाँ से हमने जो है रेडियस ड्रा किया है, तो टू रेडियाई के बीच का जो रीजन होता है उसे कहा जाता है सेक्टर।
उसे कहा जाता है सेक्टर। तो आपने यहाँ पर देखा कि सेगमेंट वो रीजन है जो कॉर्ड और उस करस्पॉन्डिंग आर्क के बीच में बन रहा है, लेकिन जो सेक्टर होता है वह टू रेडियाई और उनके करस्पॉन्डिंग आर्क के बीच में बन रहा है। These are the basic difference between sector and segment. This is minor segment, this is major segment, this is minor sector and this is major sector. तो ये डिफरेंस आपको पता चल गया। तो ऑब्वियसली अब यहाँ पर इन्होंने बोला है कि sector is the region between the chord, chord ये रही हमारी, and its corresponding arc, arc ये रहा हमारा। तो देखो कॉर्ड और करस्पॉन्डिंग आर्क के बीच में सेगमेंट बनता है, ना कि सेक्टर बनता है। So this, uh, question will wrong, so that's why our answer false. What false? Reason, a sector is a region between an arc and its two corresponding radii, corresponding radii. Okay, a sector is a region between an arc and its two corresponding radii. So now it is our last question, question number 6. A circle is a plane figure. Yes, obviously a circle is a plane figure. So our answer is true. Region, region में हम क्या राइट करेंगे? A circle is a, a circle is a two dimensional figure, two dimensional figure. अब देखिए टू डायमेंशनल फिगर क्या होते हैं? ऐसे फिगर जो किसी प्लेन सतह पे बनाए जा सकते हैं, किसी एक फेस पर बनते हैं, तो वो टू डायमेंशनल फिगर होते हैं। Then these are the answers of this questions. Question number 2 from exercise 10.1, class 9th math. Uh, if you want you write down it और टेक अ स्क्रीनशॉट। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।